हेलो एवरीवन, CUET के अंदर LPT आप लोगों के लिए लेके आया है इस बार एक और tricks, कुछ और tips and tricks जिसके बेस पे हम लोग चेक करेंगे कि सेंटेंस रीअरेंजमेंट के क्वेश्चंस को किस तरह से जल्दी से जल्दी अप्रोच किया जाता है। वैसे सेंटेंस रीअरेंजमेंट आप लोगों के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट पोर्शन आप इसलिए कंसिडर करते होंगे इसको, क्योंकि इसमें ना टाइम लग जाता है sentences को जोड़ने में। आप लोगों ने अगर क्वेश्चन सॉल्व करे हो रिलेटेड टू रिडल्स और पजल्स कभी या सुडोकू सॉल्व करा, तो उसके अंदर ना हमें चीज़ों को अरेंज करना होता है क्रोनोलॉजी के अंदर। ऐसे सेंटेंस रीअरेंजमेंट में भी जो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं वो sentences को एक क्रोनोलॉजी में अरेंज करना होता है। अब उस क्रोनोलॉजी में के अंदर अरेंज करने के लिए हमें कुछ टिप्स और tricks के बारे में पता होना चाहिए, जिससे कि ये क्वेश्चंस जो है बहुत जल्दी से सॉल्व हो। मैं आप लोगों के लिए आज कुछ tricks और टिप्स लेके आया हूँ जिसके बेस पे आप CUET के अंदर जो आपके सेंटेंस रीअरेंजमेंट के क्वेश्चंस आएंगे उनको जल्दी से जल्दी कैसे कब करना है, जल्दी से जल्दी उनको सॉल्व कैसे करना है। सो, आइए हम स्टार्ट करते हैं, कुछ टिप्स, कुछ टिप्स के बारे में पढ़ते हैं। पैराजम्बल्स या फिर PQRS की फॉर्म, पैराजम्बल जैसे कि सेंटेंस रीअरेंजमेंट या फिर PQRS की फॉर्म में जो आपके क्वेश्चंस आते हैं उसमें आप लोगों को आज मैं बताऊंगा कि इसमें किस तरह की अप्रोच लगानी चाहिए, किस तरह की अप्रोच लगानी चाहिए, टाइम कैसे बचेगा आपका, टाइम सेविंग अप्रोच आप लोगों को बताऊंगा। टाइम सेविंग अप्रोचेस के अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें तो हमें बात करनी होगी रीडिंग के बारे में। टाइम सेविंग अप्रोचेस मैं आपको बता सकता हूँ, बट रीडिंग आपकी थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपकी रीडिंग थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी नहीं होगी, थोड़ी सी भी अच्छी नहीं होगी, तो इनको कब करने में थोड़ी सी मुश्किल होगी आप लोगों के लिए। तो आपको रीडिंग अपनी अच्छी रखनी है। मैं आपको कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराऊंगा जो CUET के प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुके हैं, बट फिर भी प्रैक्टिस सिर्फ उतना ही नहीं, हम यहाँ पे कुछ चीज़ें सीखेंगे, उसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। अपार्ट फ्रॉम that इसके अंदर आपको अराउंड 100 या 150 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी होगी, जिसके बाद ये श्योरिटी हो जाएगी कि PQRS form या पैराजम्बल फॉर्मेट के या सेंटेंस रीअरेंजमेंट के कोई से भी क्वेश्चन आपके सामने आए, आप उनको आराम से इजी फॉर्मेट में जल्दी जल्दी कर सके। बट एक बात याद रखिएगा, अगर आपको ये चीज़ें सीखनी है तो आपको वीडियो एटलीस्ट एंड तक देखनी पड़ेगी, चाहे टू बाय फॉर्मेट की फॉर्मेट, टू एक्स की फॉर्म स्पीड से देख लो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, बट देखना पूरी वीडियो जिससे कि आपको क्वेश्चंस को समझने में आसानी हो। Let's talk about something else. Finding the first sentence. First sentence को फाइंड कैसे करना है, बहुत सिंपल है। फर्स्ट सेंटेंस को फाइंड करने के लिए आपको कुछ चीजों के बारे में पता होना चाहिए, जैसे कि नाउन, जो फर्स्ट सेंटेंस होता है उसके अंदर बेटा नाउन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप लोगों ने जैसे कि हम बात करेंगे सेंटेंस की, अ कंपनी, अ कंपनी, उसके बाद वही सेंटेंस आपका रिलेट कर रहा है द कंपनी से, तो याद रखिएगा जो अ कंपनी है वो एक नाउन की बात कर रहा है। हमेशा नाउन से जो सेंटेंस स्टार्ट होता है वो उनको हम प्रायोरिटी देते हैं। नेम से स्टार्ट होता है। लाइकवाइज मैं बात कर रहा हूँ कि विपुल एक सेंटेंस है, विपुल एक सेंटेंस के अंदर आया कि Vipul is going to, uh, watch a movie, and एक दूसरा सेंटेंस आया उसमें आया ही, तो ही से तो फर्स्ट सेंटेंस अरेंज स्टार्ट नहीं हो सकता, फर्स्ट paragraph स्टार्ट नहीं हो सकता, तो विपुल वाला जो सेंटेंस होगा वो हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी पे होगा। Full name, main idea full name. Full name किस तरह से हम यहाँ पे जस्टिफाई करते हैं, जैसे कि मान लीजिए किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है, जैसे मान लीजिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से स्टार्ट हुआ passage, passage government of India के बारे में है, बाद में G O I, G O I, G O I बार बार लिखा गया, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्टार्टिंग में होगा तो वो आपका फर्स्ट प्रायोरिटी होगा, उसके बाद वो as a G O I use होगा। सेम ऐसे ही वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हो गया, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन तो पहले आ गया, उसके बाद वो नेक्स्ट sentences में as a W H O use होगा, ठीक है। Apart from that options etcetera, कौन कौन से वर्ड्स हैं जिनके बेस पे आपका फर्स्ट सेंटेंस शुरू नहीं हो सकता, ये होते हैं बेटा कनेक्टिंग वर्ड्स, जैसे कि बट। बट हमेशा दो sentences को जोड़ने का काम करता है, तो ये कभी भी फर्स्ट सेंटेंस में नहीं आ सकता। जैसे कि हाउएवर, जैसे कि सो, सो से कभी भी फर्स्ट सेंटेंस स्टार्ट नहीं हो सकता, सो क्योंकि दो sentences को अरेंज करने के लिए बीच में यूज होता है। Still I am doing, I am studying hard, still I am not getting the good marks, I am studying hard, still I am not getting the good marks. Sentence arrange, sentence को जोड़ने का काम करते हैं। On the contrary, on the contrary मतलब मैं ये कर रहा हूं उसके बावजूद भी ये हो गया। I am studying hard, on the contrary I am not getting the good marks. ज्यादा पढ़ रहा हूँ फिर भी मेरे ज्यादा अच्छे नंबर नहीं आ रहे, फिर भी बहुत बुरे नंबर आ रहे हैं। जोड़ता है तो फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता। ऐसे ही मोर ओवर हो गया, टू हो गया, इवन, दिस, दैट, दोज, इस टाइप के वर्ड्स जो होते हैं कभी भी आपके सेंटेंस के फर्स्ट, अ, मतलब फर्स्ट सेंटेंस के लेटर्स नहीं हो सकते स्टार्टिंग में। तो इस टाइप के वर्ड्स अगर आपको सेंटेंस में, किसी भी सेंटेंस में दिखते हैं तो फर्स्ट लेटर, फर्स्ट सेंटेंस में नहीं आएगा। इस टाइप के वर्ड्स किसी भी सेंटेंस में दिखे तो वो फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता। Let's talk about pairs. Pairs कैसे अरेंज करते हैं? क्रोनोलॉजी में अगर आपके पास कोई sentences आ जाए, लाइक बात करें हम टाइम की, एक पर्टिकुलर पर्सन है वो 1950s में पैदा हुआ, देन 1970s में अपनी एजुकेशन कंप्लीट करी, 75 में उसने जॉब ली, 77 में उसकी शादी हो गई, देन बच्चे, तो वही क्रोनोलॉजी है। क्रोनोलॉजी को ज्वाइन करना बहुत ईजी होता है। फर्स्टली, फर्स्ट एक्सेट्रा, ऐसे कुछ भी हो जाए।
ए एन द, ए जो है बेटा, ए और एन के साथ हमेशा द वाली सिचुएशन क्रिएट होती है। जैसे कि if we are talking about same example जो भी मैंने पहले लिया था, अ कंपनी, अ कंपनी हमेशा फर्स्ट होगा और उसके बाद द कंपनी होगा, तो द कंपनी कभी भी फर्स्ट सेंटेंस के अंदर नहीं आ सकता। ये हमेशा जोड़ता है दो sentences को, ठीक है। अ से फर्स्ट सेंटेंस होगा, द से सेकंड सेंटेंस होगा, अगर किसी पर्टिकुलर पर्सन की बात हो रही है। Likewise if I am talking about a pilot, a pilot whose name is this, a pilot whose name is this, then second sentence में आएगा that particular pilot, a the pilot, ठीक है। रिलेटिव प्रोनाउंस, रिलेटिव प्रोनाउंस मतलब विच और हु। विच और हु भी आपके दो sentences को जोड़ते हैं। आप रिलेटिव प्रोनाउंस को एक तरह से क्वेश्चनेबल कंजंक्शंस की भी फॉर्म में ले सकते हो। मैं कह रहा हूं कि A is sitting second to the right of A, A is sitting second to the right of B, who is sitting third to the left of C. तो हु किसके लिए आया? दो पर्टिकुलर sentences को जोड़ने को और किसी पर्टिकुलर पर्सन के बारे में बात करने के लिए जो ऑलरेडी हमारे पास सेंटेंस में अवेलेबल है। तो ये हमारे पास रिलेटिव प्रोनाउंस आ जाए। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट आ जाए, जैसे कि सिंगुलर वर्ब, अगर सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो सिंगुलर वर्ब आएगी उसके साथ, प्लूरल सब्जेक्ट, सब्जेक्ट होगा तो प्लूरल वर्ब उसके साथ आएगी। कोरिलेटिव कंजंक्शंस जैसे कि either or, neither nor, not only, but also, ये वर्ड्स कभी भी आपके फर्स्ट sentences में नहीं आते, लेकिन ये sentences को जोड़ने का काम करते हैं। अभी फर्स्ट और सेकंड को भी जोड़ सकते हैं, सेकंड थर्ड को भी जोड़ सकते हैं, थर्ड फोर्थ को भी जोड़ सकते हैं, and so on. Clear? Next will talk about the last sentence. देखो सेंटेंस रीअरेंजमेंट में फर्स्ट सेंटेंस और लास्ट सेंटेंस ढूंढना बहुत जरूरी होता है। बीच वाले sentences को तो आप जोड़ लेते हो पेयर्स के बेस पे। द लास्ट सेंटेंस फाइनली, अगर आपके पास कोई वर्ड आ जाए, कोई सेंटेंस आए जिसके स्टार्टिंग में फाइनली लिखा हुआ हो, दैट इज लिखा हो, दैट इज वाई, इवेंचुअली लिखा है, दस लिखा है, सो लिखा है, देयरफॉर लिखा है, एक्सेट्रा लिखा है, अगर इस टाइप के वर्ड्स आपके पास sentences में है तो आप समझ जाइएगा कि ये कोई, आ, लास्ट सेंटेंस की बात कर रहे हैं। बेटा it is not, uh, hard and fast rule कि यही वर्ड्स आपके पास sentences के अंदर आएंगे, यहाँ पे इसलिए एक्सेट्रा लिखा जाता है। बट ऐसे वर्ड्स आपके sentences को जज करने में इजी हो जाते हैं, sentences की क्रोनोलॉ-, क्रोनोलॉजी को जज करने के लिए इजी कर देते हैं ऐसे टाइप के वर्ड्स। तो हमें ऐसे वर्ड्स पे भी थोड़ा सा अच्छे से ध्यान देना चाहिए। क्लियर? मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था, मैं आपको प्रीवियस ईयर में CUET के अंदर कुछ टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस जो हमारे पास आए हैं आप चेक कर लीजिएगा बेटा, कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपके exam में ना आया हो। तो CUET में जितने भी आपके क्वेश्चंस आए हैं आज तक, उनमें से 5 एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने लेके आया हूँ। इन पांचों एग्जाम्पल्स को अभी हम सॉल्व करते हैं।
ठीक है, लेट्स चेक कि जो हमने अभी पढ़ा उसको किस तरह से लगाएँगे। बेटा ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा कि मैंने अपने हिसाब से रख लिया और वो आपके एग्जाम में अब मैंने अपने हिसाब से यहाँ पे क्वेश्चन रख लिया और मेरे को क्योंकि आते थे इसलिए मैंने सॉल्व करके आपको दिखाया। मैं वही एग्जाम्पल्स लेके आया हूँ जो आपके previously competitive exams like CUET के अंदर आए हैं। ठीक है, let's start with the very first question and this particular question says when, देखो सेंटेंस के स्टार्टिंग में व्हेन आ गया, ये एक कनेक्टिंग वर्ब है। अभी मैंने पीछे आपको पेयर्स के बारे में बात करी थी, तो व्हेन से कभी भी हमारा फर्स्ट सेंटेंस तो स्टार्ट नहीं होगा, तो ये फर्स्ट सेंटेंस तो नहीं है। फर्स्ट सेंटेंस में नाउन आ सकता है, नेम आ सकता है और भी बहुत सारी चीजें, बट व्हेन नहीं आएगा। दा नहीं आ सकता, दा क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि द से पहले अ होना बहुत जरूरी है। दैट मीन किसी ना किसी चीज के बारे में बात हो, अ या फिर वन या व्हाटसोएवर। मोर वाटर, मोर वाटर मतलब ज्यादा पानी कहीं से रिलेट करने वाला है, ज्यादा पानी मतलब more water evaporates from soil, that means ये किसी ना किसी के कनेक्शन में बात कर रहा है। ओके, लास्ट ऑप्शन है हमारे पास D. One of the most obvious indications of climate change is heavier rainfall. One of the, a हो, वन हो, ये वाले वर्ड्स जो होते हैं आपके जस्टिफाई करते हैं बेटा जो हमारा फर्स्ट सेंटेंस होना चाहिए। तो फर्स्ट सेंटेंस हमारा स्टार्ट कहाँ से होगा? One of the most obvious indication of climate change is heavier rainfall. One of the most obvious indication of climate change in is heavier rainfall. अब हैवियर रेनफॉल हुआ है तो ज्यादा पानी हुआ होगा, ये श्योर है। तो ज्यादा पानी हमारे पास सी ऑप्शन में आ रहा था, more water evaporates from soil. ज्यादा पानी बारिश के थ्रू क्यों पड़ा? बारिश के थ्रू इसलिए पड़ा होगा ना कि ज्यादा पानी आपके पास बादलों में इकट्ठा हुआ होगा। ज्यादा पानी बादलों में इकट्ठा कब होगा? जब ज्यादा पानी इवेपोरेट होगा सॉइल से, प्लांट से, लेक से और सीज से, as the atmosphere warms. That means D के बाद सी का होना बहुत जरूरी है। ये हुआ, इसके पीछे रीजन क्या था? ये था, ठीक है। अब, अ, यहाँ पे क्या था? Lakes and seas as the atmosphere warms. अब फर्स्ट और सेकंड तो मुझे मिल गया, डी और C is the first priority. If we are saying that D and C are the first priority, तो आप ऑप्शन से भी उठा सकते हो। डी और सी हमारे पास बात कर रहा है, first option no, second option yes, third option no, fourth option no. तो only second option is the valid option, but still फिर भी हम रिलेट करते हैं। सी के बाद the atmosphere can store an additional 4% of water vapour for every additional 1% of warming. When this extra water vapors condenses into predict, uh, precipitation, it results in heavy rain or if it's cold enough, heavier snow. भाई ये हुआ, ये होता है, इस वजह से ये हुआ, इसके पीछे रीजन ये है और ऐसा इसकी वजह से हो रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है D C B A is the valid option.
ओके, सेंटेंस को आप हिंदी में ट्रांसलेट करो ना करो, पहली, पहली बात तो मैं आपको बताता हूँ, मतलब हिंदी में ट्रांसलेट करने में ना आपको टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट लगेगा। क्यों होगा वेस्ट? आप सारे के सारे ऑप्शंस को एक साथ जोड़ने की कोशिश करोगे तो इट इज़ बेटर कि आप जो मैंने ट्रिक्स आपको बताई है वहां से क्वेश्चन सॉल्व करो। इससे हमारा पहले ही हमारा डीओसी के बेस पे सेकंड ऑप्शन आ चुका था। Clear? Let's talk about the next question. Let's see कि वो कहाँ जाएगा। The answer is second option. A panther is reported to have broken into a house yesterday in the search of food. ठीक है, in the search of food and shelter. The villagers heard his cries and ran to the house, but the, uh, scared animal had run away through the window by then. It secretly slouched into a room where a young man named Johnny was sleeping. अब ये तो श्योर है कि ए के बाद सी आएगा, ये क्लियर है। वाई सो बेटा, ए सी के बाद ए के बाद सी क्यों? एक पैंथर जो है घर की खिड़की तोड़ के broken into a house yesterday in search of food and shelter. वहां पे एक boy it secretly shouted into a room where a young man named Johnny, भाई खाने की तलाश में गया। यहाँ पे एक बच्चा जो था वो, uh, slouched into a room where a young man named Johnny was sleeping, वो सीधा वहां चला गया। इसके बाद जैसे ही वो उसके बेड, बेड के नीचे गया, roaming around the bed, just as the panther was about to leap on him, he swiftly shout out of the bed and hid into a closet, in a closet, छुप गया। शाउट करा, शाउट आउट एंड क्लोजेट के अंदर छुप गया। The villagers heard his cries and ran to the house, but the scared animal had run away through the window by then. तो A C D B, A C D B मतलब A C D B से हमारा थर्ड ऑप्शन का जस्टिफाई हो गया। वैसे इस ऑप्शन को हम डायरेक्ट भी कर सकते थे। क्यों कर सकते थे? एक पैंथर घर में घुसा, वो सीक्रेटली एक रूम के अंदर गया जहां पे एक लड़का सो रहा था, तो यहां से ये रिलेट हो गया, ए के बाद सी आएगा, ए के बाद सी, ए के बाद सी, ए के बाद सी, सिर्फ थर्ड ऑप्शन में ये डायरेक्टली जस्टिफाई भी हो जाता है। Clear? Let's talk about the next question. हम आंसर चेक करते हैं इसका, is it C और not? Yes, it is third option. Let's talk about the next question. While physical movement, while physical movement हमारे पास जो सेंटेंस है इसका first particular phrase, first particular, uh, part हमें अवेलेबल है, बस इसको जोड़ना है किसी भी तरीके से पी क्यू आर एस के साथ। Clear? While physical movement activities may not, ये तो इसके साथ नहीं जुड़ा। While physical movement is important for children, इससे जुड़ गया। फिजिकल मूवमेंट इंपॉर्टेंट है चिल्ड्रन के लिए। All learning, Activities all learning activities, अब लर्निंग एक एक्टिविटी ही होता है तो एक्टिविटी से रिलेट करता है, मे नॉट रिक्वायर फिजिकल। अब फिजिकल से यहाँ पे फिर से रिलेट होगा, फिजिकल से द नहीं हो सकता, फिजिकल से मूवमेंट हो सकता है। तो ऑब्वियस ही बात है, इसके बाद हमारा फर्स्ट तो ये हो गया, सेकंड ये हो गया, थर्ड ये हो गया और फोर्थ ये। So the answer is Q P S R. Check करो क्यू पी एस आर कौन से ऑप्शन में है, and that is option number 4। सही है। Let's talk about the next question. Class trust me, जो कंडीशंस मैंने आपको बताई थी अगर उनके बेस पे आप इनको सॉल्व करते हो तो क्लास ट्रस्ट मी, अगर जिन कंडीशंस के बेस पे मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में पॉइंट्स बताए थे, अगर उन पॉइंट्स के बेस पे आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो ये क्वेश्चंस इजीली सॉल्व होते हैं। Let's talk about the next question, and the next question states they again P Q R S वाली सिचुएशन नहीं है, आपके पास कोई स्टार्टिंग पोर्शन नहीं है। फोर्थ क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। दे ऑल्सो वॉर, अब दे की बात है, किसी और की बात हो रही है तो ये फर्स्ट सेंटेंस नहीं होगा। दे वॉर ट्राउजर, ये भी आपका फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता। दिस प्लेस, दिस प्लेस मतलब किसी और प्लेस की बात हो रही है तो ये भी नहीं हो सकता फर्स्ट सेंटेंस। तो फर्स्ट सेंटेंस स्टार्ट होगा हमारा डी के साथ। तो डी ऑप्शन कह रहा है in the fifth and the fourth century, in the fifth and the fourth centuries BC, today's South Ukraine was known as, uh, Scythia. Today's, आज का जो साउथ यूक्रेन है वो उस टाइम पे सिथिया था। अब डी से क्वेश्चन स्टार्ट होगा तो डी हमारे पास कौन से ऑप्शन में आ रहा है, सिर्फ फोर्थ ऑप्शन में आ रहा है, बट स्टिल इसको आगे पढ़ने की कोशिश करते हैं। अगर ज्यादा ऑप्शन में डी आता तो क्या करते हैं, अब वो किसी पर्टिकुलर प्लेस की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पे प्लेस उठा लेते हैं। This place was famous for its skillful archers and horseman. ये प्लेस स्किलफुल आर्चर्स और हॉर्समैन के लिए फेमस था, ठीक है। देन अब क्योंकि आर्चर्स और हॉर्समैन की बात हो रही है तो उनके कपड़ों की बात होगी। दे वॉर, दे ऑल्सो वॉर। अब दे ऑल्सो वॉर और दे वॉर में पहला तो दे वॉर होना चाहिए कि वो ये पहनते थे ये और वो ये भी पहनते थे। तो B is the next option and A is the next option, that's why D C B A is the chronology and that is option 4। पूरी तरह से रिलेट हो गया। समझो बात को, जो भी मैंने आपको भी टर्म्स बताए थे, जो टर्मिनोलॉजीज बताए थे, उनके बेस पे अगर आप इनको करते हो तो आपके जो CUET के अंदर जितने भी, अ, सेंटेंस रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन आते हैं आप उनको जल्दी क्रैक कर सकते हो, ठीक है। Let's talk about the last question of this video.
Again P Q R S की फॉर्म है, लेकिन आपके पास कोई starting phrase, starting stanza available नहीं है, तो सीधा हम लाइंस पे क्रॉस करेंगे। Answer, we are naturally social creature. We are naturally social creatures मतलब we are social animals, that means they are talking about human beings. ठीक है, we are social animals. A bit of solitude, as everyone from, uh, Thoreau and Proust, Proust have written about, is one of our most powerful tool for disconnecting and recharging. <coughs> ये किसी थ्योरी के बारे में बात कर रहा है, प्राउट्स की और किसकी, थोरियो की। We are naturally social creature से मैं डायरेक्टली इस लाइन को अटैच नहीं कर सकता, ये किसी ना किसी क्वालिटी की बात कर रहा है। क्वालिटी से स्टार्ट करते हैं फिर। नेचुरली सोशल क्रिएचर, क्यों उसका सेकंड ऑप्शन नहीं है। This does not mean you need to lock yourself away in a room at the end of the day. ये भी किसी और चीज की बात बात कर रहा है। However, all that time with the people takes it all. However, all that time with people takes it all, it takes it toll. So let's talk about the last question. We are naturally social creature. We are naturally social creature का मतलब क्या हुआ कि हम लोग आमतौर पे लोगों के साथ घुल के मिल के रहना पसंद करते हैं। ठीक है। A bit of solitude, as everyone from Thoreau and Proust, bit of solitude मतलब कभी-कभी हमें अकेले रहना भी चाहिए, आ, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा घुल मिल के रहते हैं। इनकी थ्योरी ने बताया कि is one of the, one of our most powerful tool for disconnecting and recharging. वो क्या है, वैसे तो हम सोशल एनिमल्स हैं, सोशल क्रिएचर्स हैं, बट फिर भी हमें कभी-कभी ना अकेले रहना चाहिए अपने आप को रिचार्ज करने के लिए और दूसरों से डिस्कनेक्ट करने के लिए। ठीक है, ये ज़्यादा अच्छा होता है हम लोगों के लिए। ये तो सोशल क्रिएचर की बात कर रहा है, ये अकेले रहने की बात कर रहा है, तो ये तो इससे रिलेट नहीं हो रहा। This does not mean you need to lock yourself away in a room at the end of the day. यहाँ पे अकेले रहने की बात हो रही है और यहाँ पे खुद को लॉक करने की बात हो रही है, दैट में फिर से अकेले होने की बात, तो कहीं ना कहीं ये अरेंज तो होंगे, कहीं ना कहीं अटैच होने वाले हैं। अब ये पहले आएगा, ये पहले आएगा, हमें नहीं पता। Fourth option, however all that time with people takes its toll. वैसे ज्यादातर जब हम लोगों के साथ रहते हैं तो उसके अपने आप में कोई ना कोई नुकसान तो है ही। तो वैसे तो हम सोशल क्रिएचर हैं, लेकिन लोगों के साथ ज्यादा घुल मिल के रहने से भी कोई ना कोई नुकसान हमें कहीं ना कहीं होता है। तो इसके साथ ये तो अरेंज हो गया, तो ये तो श्योर है कि पी के बाद एस आएगा। अब पी के बाद एस कौन से ऑप्शन में है? इसके अंदर है, इसके अंदर नहीं, इसके अंदर नहीं। तो फोर्थ ऑप्शन तो राइट आंसर है, बट फिर भी इसको अरेंज करते हैं। वैसे तो हम सोशल क्रिएचर हैं, लेकिन फिर भी लोगों के साथ ज़्यादा देर रहने के अपने ही में अपने ही कोई ना कोई नुकसान है। क्लियर? अब अ बिट ऑफ सॉलिट्यूड, लेकिन कभी-कभी अकेला रहना चाहिए। क्यों अकेला रहना चाहिए? It is a powerful tool for disconnecting और रिचार्जिंग। अगर रिचार्ज होना है हमें, डिस्कनेक्ट होना है सबसे, तो एक पावरफुल टूल, टूल भी है कि अगर हम अकेले हो जाएं। लेकिन अकेले होने का मतलब ये नहीं कि अपने आप को लॉक कर लें एक रूम में at the end of the day, अपने आप को एक रूम में लॉक कर देना। दैट मीन्स पी के बाद एस आ गया, एस के बाद आपका आर क्यू आ गया और फिर आ गया, गया पी एस क्यू आर। तो fourth option is the valid option. ठीक है, आज के वीडियो में हम लोगों ने बात करी, आज की वीडियो में हम लोगों ने समझा कि लॉ प्रेप, सॉरी LPT के अंदर, आज की वीडियो में हम लोग, आज की वीडियो में हम लोगों ने समझा कि LPT में CUET के अंदर जो, अ, सेंटेंस रीअरेंजमेंट के क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चंस को जल्दी से जल्दी सॉल्व करना, उन क्वेश्चंस को जल्दी से जल्दी ट्रिक वाइज, टिप्स वाइज सॉल्व करना, जिससे कि एग्जाम में जब इस टाइप के क्वेश्चन आए तो उन क्वेश्चंस को करने में हमें दिक्कत ना हो। तो sentences को कैसे जोड़ना है, उन sentences को कैसे अरेंज करना है, कौन से पेयरिंग वर्ड्स लेने हैं, कौन से स्टार्टिंग वर्ड्स लेने हैं, कौन से लास्ट वर्ड्स लेने हैं, वो आपने आज सीखा। आई होप कि आप लोग इन, इस टाइप के क्वेश्चंस की ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे और ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोगों को ज़्यादा अच्छा फ्रूटफुल रिजल्ट भी मिलेगा आपके एग्जाम्स में। So thank you for this day and thank you all. Bye bye.